हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins My World. थंबनेल देख के समझ गए होंगे कि मैंने आज किस टॉपिक को चुना हुआ है। बहुत सारे ऐसी लेडीज़ हैं जिनको Brown Discharge की प्रॉब्लम होती है। उनको समझ नहीं आता है कि हमारे जो रेगुलर जो पीरियड चलती है उसमें ये अचानक से कहाँ से Brown Discharge आ गया। और ये डिस्चार्ज बहुत ही कम ड्यूरेशन का हो सकता है, क्योंकि देखिए ये बहुत ही लाइट होता है, बहुत ही स्पॉटिंग जैसी भी फील हो सकती है, अलग उसका मटमैला सा कलर हो सकता है। तो ये सारे जो पीरियड्स के जो डिस्चार्ज आ रहे हैं बहुत ही कम टाइम के, ये क्यों हो जाते हैं? तो इसके पहले मैं इन्फॉर्मेशन आपको ये देना चाहती हूँ कि अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, अगर आपको लग रहा है कि आपने प्रेगनेंसी conceive की है, तो कहीं ना कहीं ये आपकी प्रेगनेंसी के लक्षण हो सकते हैं। लेकिन अगर आपकी पीरियड बहुत ही इरेगुलर है, मतलब समय सही समय पे नहीं आती है, टाइम पे आना चाहिए तब नहीं आती है, कभी 35 दिन की साइकिल चलती है, कभी 40 दिन की चलती है, या बहुत दिन इससे रुके हुए पीरियड है, तो उस समय आपकी ये जो डिस्चार्ज आती है Brown Discharge, वो आपके रुके हुए पीरियड्स का एक कलर हो सकता है। मे बी इसके कलर में आप परिवर्तन देख सकते हैं। लेकिन अगर आपकी पीरियड्स रेगुलर है, बिल्कुल टाइम पे आती है और आप एक ऐसा एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मे बी आपके घर में बेबी conceive हो सकता है, तो ये प्रेगनेंसी के लक्षण हो सकते हैं। तो ये क्यों होता है, इसके पीछे का रीज़न ये है कि आपके शरीर से एक मैच्योर एग रिलीज होता है। एवरी 28 डेज़ की अगर मैं साइकिल की बात करूँ, जो नॉर्मल अगर साइकिल की बात करूँ, तो एवरी 13 डेज़ 14 डेज़ के बाद, मतलब इन बिटवीन ऑफ जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसकी मैं बात कर रही हूँ, आपके पास फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में जो फीमेल होती हैं उनमें दो ओवरीज होती है, लेफ्ट ओवरीज और राइट ओवरीज। तो किसी समय लेफ्ट ओवरी से आपको एग रिलीज़ हो जाएगा, अंडा रिलीज़ हो जाएगा, कभी राइट ओवरी से हो जाएगा। तो एवरी ऑल्टरनेट मंथ आपकी कभी लेफ्ट से होती है, कभी राइट से होती है। तो ये एक जब परफेक्ट उसकी साइज़ हो जाती है, 18 से 20 एम एम की साइज़ अगर ये एक्वायर कर लेता है, उसके बाद ये अंडा होता है, रप्चर हो जाता है, वहाँ से रिलीज़ हो जाता है। और उसका हेल्दी स्पर्म के साथ अगर फर्टिलाइजेशन हो जाए तो उसके बाद आपका जो प्रोसेस होता है बेबी बनाने का, वहाँ से शुरू हो जाता है। वो जाइगोट जो छोटा सा है वो वहाँ आपके यूटेरस की जो वॉल होती है, एंडोमेट्रियम होती है, वहाँ पर सेटल डाउन होने के लिए जाता है। तो वहाँ पर जब वो सेटल डाउन होता है उसके बाद से आपकी प्रेगनेंसी के सिम्टम दिखने शुरू हो जाते हैं। तो प्रेगनेंसी का जो बहुत बड़ा सिम्टम होता है वो उस समय होता है जिस समय से जो नन्हा सा जो जाइगोट है वो आपकी यूटेरस की वॉल पर चिपकने के लिए जा रहा है। तो वहाँ पर होता क्या है कि जो आपकी यूटेरस की जो वॉल है, जो लाइनिंग बनी हुई है, तो वो आपके बच्चे के 9 महीने की प्रिपरेशन कर रही होती है। तो यूटेरस की लाइनिंग की भी जो थिकनेस होती है वो बढ़ती है। और उससे होता क्या है कि जब आपका जाइगोट जब यूटेरस की वॉल पे चिपकने के लिए जाता है तो वहाँ के कुछ पोर्शन, मतलब आप इस तरह से समझ लीजिए कि उसको वहाँ सेटल डाउन हो रहा है, क्योंकि इस समय बेबी के साथ साथ प्लेसेंटा भी बन रहा होता है, तो वहाँ पर जो एरिया होता है वो थोड़ा सा कुरसता है, थोड़ा सा खुदरता है, जिससे कि वो थोड़ा सेटल डाउन हो जाए अंदर की तरफ। मतलब एक तरह से आप समझ लीजिए कि किसी चीज़ को थोड़ा सा गड्ढे के रूप में हल्का सा वो कुरचता है। तो जब आपकी एंडोमेट्रियम की वॉल में थोड़ा सा खुरचन आएगा, थोड़ा सा उसमें स्क्रैच आएगा, तो वो आपके Brown Discharge का एज अ रिजल्ट हो सकता है। क्योंकि देखिए बहुत सारी ऐसी लेडीज़ हैं, इनफैक्ट 90 से 91% की मैं बात करूं, बहुत सारी लेडीज़ को इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग होती है। तो यही होती है आपकी इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग। लेकिन कई बार महिलाओं को Brown Discharge के अलावा पिंक भी, अगर लाइट पिंक टाइप की भी अगर ब्लीडिंग आ रही है, स्पॉटिंग आ रही है, तो ऐसा समझ जाना चाहिए कि ये आपकी इम्प्लांटेशन की ब्लीडिंग है। तो अगर जिस टाइम पे आपका जो बेबी है वो सेटल डाउन होता है, वहाँ पर थोड़ा सा खुरसता है, तो वहाँ पर आपको Brown Discharge होना या फिर लाइट Pink Discharge होना बहुत ही नॉर्मल सी बात है। और ये सब कुछ होता है आपके ओव्यूलेशन के एक हफ्ते के बाद, जिस समय आपका जो शरीर है इम्प्लांटेशन ले रहा है, और ये जो सेटल डाउन जो होता है उसे हम लोग इम्प्लांटेशन बोलते हैं। और ये सब आपके पीरियड, जिस दिन आपका पीरियड का डेट है उसके एक हफ्ते पहले ये सारे प्रोसेस होंगे। अगर मान लीजिए कि आपको डिस्चार्ज जैसी जो सिम्टम आपके पीरियड के एक हफ्ते, पाँच दिन, छः दिन पहले अगर दिखाई दे रहे हैं, तो आपको ऐसा समझ जाना चाहिए कि ये आपकी प्रेगनेंसी के लक्षण है, पीरियड का कोई भी संबंध इससे नहीं है। और अगर पीरियड्स आपकी जो नॉर्मल आ रही है, मान लीजिए कि Brown Discharge आने के बाद खुल के पीरियड अगले दिन आ गई, तो ये एक नॉर्मल पीरियड है। लेकिन अगर Brown Discharge आ जाता है या फिर लाइट Pink Discharge हो जाता है, उसके बाद से वो ब्लीडिंग बंद हो जाती है, एक या दो घंटे की लाइट स्पॉटिंग होती है और ब्लीडिंग बंद हो जाती है, तो ऐसा समझ जाना चाहिए कि ये आपकी प्रेगनेंसी के लक्षण है। अगर आपको Brown Discharge वाली सिम्टम अगर दिखाई देती है और आपके period miss hone ke सात दिन के बाद अगर आप प्रेगनेंसी टेस्ट किट पे आप देखते हैं, चेक करते हैं, अगर डबल लाइन आ जाती है तो प्लीज़ मेरे चैनल पे बताना मत भूलिएगा। मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है आप लोगों की प्रेगनेंसी सुन के। तो अगर जिनकी भी प्रेगनेंसी आप बहुत दिनों से conceive कर रही हैं, ट्राई कर रही हैं, conceive करना चाहती हैं, भगवान करे आपकी गोद ज़रूर से ज़रूर भरे और साथ ही साथ आपकी प्रेगनेंसीज भी बहुत अच्छे से निकल जाए, खुशी खुशी आपका बच्चा इस दुनिया में कदम रख ले। बस इसी भावना के साथ, इसी पॉजिटिविटी के साथ आज का video एंड कर रही हूँ। कुछ भी मन में डाउट हो, कुछ भी सुझाव देना चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिखिए और साथ ही साथ आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें और मेरा ये जो चैनल है और मेरा दूसरा चैनल है जिसका नाम है twins My World care, दोनों को ज़रूर विजिट करें। Thank you so much for watching twins my world.